Hello everyone, welcome to StudyIQ. So friends, welcome to the series of gc leong. आपको पता है हम gc leong को डिस्कस कर रहे हैं और आपकी ये जो सीरीज रहेगी ये आपकी कंप्लीट gc leong की comprehensive डिस्कशन रहेगी। हम सेवन चैप्टर्स तक डिस्कस कर चुके हैं, आज आठवां चैप्टर जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। एट्थ जो चैप्टर होगा वो आपकी Limestone और चॉक टोपोग्राफी के बारे में बात करता है। Limestone जो टोपोग्राफी का मतलब क्या होता है, Limestone एग्जैक्टली क्या एसेंस दिखाता है, उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये Limestone होता क्या है। वंस जब हम Limestone को समझ जाएंगे तो फिर हमें ये भी पता लगेगा कि Limestone टोपोग्राफी के अंदर कैसे हम बदलाव देख सकते हैं, कैसे हम चेंजेस के बारे में वहां पे बात कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि Limestone टोपोग्राफी एग्जैक्टली क्या होती है और किस टाइप के लैंडफॉर्म्स जो हैं वहां पे आपके डेवलप हो जाते हैं। वैसे तो आपने लैंडफॉर्म वर्ड जब सुना होगा तभी आपको ये ध्यान आ गया होगा कि Limestone तो सर कुछ ऐसा होगा, मतलब लैंडफॉर्म तो कुछ ऐसा होगा सर कि जहां पे आपका इरोजन और आपका डिपोजिशन लगातार चलते जा रहे होंगे। नहीं, जहां पे आपका इरोजन और डिपोजिशन जो है वो लगातार चलते जा रहे होंगे, वही आपका कहीं ना कहीं लैंडफॉर्म से कोरिलेशन नजर आता है। लेकिन यहाँ पे कुछ बदलाव है। बदलाव कैसा है? जो आपकी Limestone टोपोग्राफी होती है इसके अंदर इरोजन और आपका डिपोजिशन नो डाउट वो तो होता ही है, लेकिन वो बहुत ग्रेजुअल होता है, बहुत स्लो होता है। मतलब इतना फास्ट नहीं होता जितना जैसे ग्लेशियर है आपका या रिवर है आपकी, वो काफी फास्ट मूव करती है, हो जाती है। कारण उसका ये है कि इवन इरोजन तो फिर भी फास्ट होता है लेकिन डिपोजिशन स्लो होता है। उसका कारण ये है कि आपका जो Limestone है वो वाटर सोल्यूबल सब्सटेंस है। सॉल्यूबल जब सब्सटेंस हो जाता है, अगर कोई सब्सटेंस डिसॉल्व हो जाता है तो उसका मतलब कि वो जल्दी से डिपॉजिट नहीं होता। जैसे कुछ इसका एग्जांपल ऐसे समझ सकते हो आप। आप अपने घर पे टैप को ऑन करते हो, पानी आपकी बकेट में स्टोर हो जाता है। थोड़ी देर में आपको पता चलता है कि काफी सारा सैंड जो है अगर पानी में रहा है वो सैंड आपके बॉटम में डिपॉजिट हो जाएगा। लेकिन इसके अपोजिट आप नमक, सॉल्ट जो आपके घर पे है उसको पानी में मिलाओ, कितनी भी देर पानी को रखे रखोगे आप तो वो जल्दी सी डिपॉजिट नहीं होगा, है ना, क्योंकि वो सॉल्यूबल था। तो यही डिफरेंस यहाँ पे भी आ जाता है। Limestone टोपोग्राफी के अंदर जल्दी सी डिपोजिशन जो है वो नहीं होता, काफी स्लो डिपोजिशन देखने को मिल जाता है। तो when it comes to limestone, तो पहली चीज तो Limestone क्या है, एक सेडिमेंट्री रॉक्स है, ठीक है, they are sedimentary rocks. Sedimentary का मतलब क्या होता है, what is the essence of sedimentary rocks. देखिए रॉक आपके तीन टाइप के होते हैं। एक रॉक होता है जिसको हम बोलते हैं इग्नियस रॉक्स, एक रॉक होता है जिसको हम बोलते हैं मेटामॉर्फिक रॉक्स, और एक रॉक होता है आपका जिसको बोलते हैं सेडिमेंट्री रॉक्स। जो इग्नियस रॉक्स है उनको प्राइमरी रॉक्स के नाम से भी जाना जाता है। वो ऐसे रॉक्स होते हैं जो आपका वोल्केनिज्म से डेवलप हुए होंगे, मतलब लावा आउटब्रस्ट हुआ होगा, वोल्केनो निकला होगा और वोल्केनो से आपका क्या हुआ होगा, इग्नियस रॉक्स बने होंगे, ठीक है, that is quite simple.
अब क्या होगा, जब उन इग्नियस रॉक्स के ऊपर आपका वाटर का, सनलाइट का, विंड का एक्शन जब होता है, मतलब एक्स्ट्रा से जब कोई फोर्सेस लगते हैं, तब आपका जो फॉर्मेशन होता है वो होता है सेडिमेंट्री रॉक्स का, ठीक है। एक्स्ट्रा से जब फोर्सेस लगते हैं उसके बाद में जो फॉर्मेशन होता है वो होता है आपके सेडिमेंट्री रॉक्स का। जब सेडिमेंट्री रॉक्स के ऊपर अगर आपका हाई टेम्परेचर या हाई प्रेशर इंप्लीमेंट होता है तो उस केस में आपके जो रॉक्स बनते हैं उनको बोलते हैं मेटामॉर्फिक रॉक्स। तो इस तरीके से आपके रॉक की फॉर्मेशन जो है वो चलती चली जाती है। तो आउट ऑफ देम ये कैसे हैं आपके सेडिमेंट्री टाइप, मतलब किसी इरोजन या डिपोजिशन की वजह से आपके जो रॉक्स हैं वो डेवलप हुए होंगे, वो आपके सेडिमेंट्री कहलाते हैं। दूसरा अब सवाल आता है कि सर इसके अलावा और क्या प्रॉपर्टी है? तो इसके अलावा प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट ये है कि ये ऑर्गेनिक इन ओरिजिन होते हैं। ऑर्गेनिक इन ओरिजिन मतलब ऑर्गेनिक मतलब लिविंग जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनसे ये डेवलप होते हैं। अब कौन से लिविंग ऑर्गेनिज्म से डेवलप होते हैं? तो आपने सुना होगा कोरल्स के बारे में। कोरल्स जो हैं उनसे ये डेवलप होते हैं। अब कोरल्स क्या होते हैं? कोरल्स ऐसे sea substance, sea living organisms होते हैं जो जूजेंथला के साथ में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में होते हैं। सिम्बायोटिक रिलेशन का क्या मतलब होता है? सिम्बायोटिक रिलेशन का मतलब ऐसा होता है कि जिसके अंदर दोनों का ही फायदा होता हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आप और यूपीएससी को देखोगे तो दोनों सिम्बायोटिक रिलेशन में है। कैसे? यूपीएससी exam कंडक्ट करवाता है क्योंकि उसे बच्चों की जरूरत है, आप exam इसलिए देते हो क्योंकि आपको जॉब की जरूरत है। तो दोनों के केस में ही आपका क्या हो गया, एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है। exam करवाने से दोनों को ही फायदा होता है। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पे भी देखने को मिलेगा। जो जूजेंथला एक एल्गी है वो आपका फोटोसिंथेसिस कर सकती है, लेकिन न्यूट्रिएंट किसके पास में होते हैं, रॉ मटेरियल किसके पास होता है? आपके बेसिकली कोरल्स के पास में रॉ मटेरियल होता है। तो ये दोनों ही आपके सिम्बायोटिक रिलेशन में होंगे ताकि एक दूसरे की हेल्प कर सकें और आपके फूड की डेवलपमेंट बड़ी आराम से, बड़ी आसानी से हो जाए। तो ये चीज़ आपको नजर आई, इसलिए क्या होते हैं आपके basically they are organic in origin, ये ऑर्गेनिक ओरिजिन के होते हैं। अब देखो यहाँ पे आपने देखा Limestone या चॉक टोपोग्राफी की हम बात करना चाहते हैं। Limestone जो है आपका वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। मोर डोमिनेंटली किससे बना हुआ होता है आपका? कैल्शियम कार्बोनेट से आपका Limestone जो है वो बना हुआ होता है। लेकिन अगर कैल्शियम कार्बोनेट की जगह यहाँ पे आ जाता है मैग्नीशियम, ठीक है, अगर कैल्शियम कार्बोनेट के साथ साथ में मैग्नीशियम का भी इन्वॉल्वमेंट अगर नजर आता है तो उसको हम डोलाइन के नाम से, डोलोमाइट के नाम से जानते हैं, ठीक है, डोलोमाइट के नाम से जानेंगे अगर मैग्नीशियम है तो। अगर वो कैल्शियम है तो हम उसको Limestone के नाम से ही बेसिकली जानते हैं। अब सवाल एक और भी आता है जो काफी बार आपने सुना भी होगा कि सर मैंने तो सुना है कि Limestone या चॉक टोपोग्राफी है उसको हम कार्स्ट टोपोग्राफी के नाम से भी जानते हैं, K A R S T, karst topography. तो ये वर्ड का क्या मतलब है, ये कार्स्ट टोपोग्राफी का क्या सेंस होता है? देखिए कार्स्ट टोपोग्राफी एक पर्टिकुलर एरिया को रिप्रेजेंट करती है। ये एरिया जो है वो आपका देखने को मिलता है युगोस्लाविया में, जो कि नियरली आपके यूरोपियन कंट्रीज के बेसिकली सदर्न पार्ट में देखने को मिलता है, मतलब अराउंड मेडिटेरेनियन सी। ये डिस्ट्रिक्ट है जहां पे सबसे पहले क्या हुआ था, आपके ये रॉक्स जो है वो फाइंड आउट किए गए थे। अब जब भी प्रॉपर्टी इनसे मैच करती है तो हमें उनको कार्स्ट टोपोग्राफी के नाम से ही हम एब्रीवेट करते हैं, उसको प्रोनाउंस करते हैं।
तो अब सवाल आता है कि Limestone की जब बात करते हैं सर, तो Limestone और चॉक के अंदर बेसिकली ये डिफरेंस क्या होता है? तो Limestone, जैसा मैंने पहले भी आपको बताया कि Limestone की पहले बात करेंगे, चॉक की हम लास्ट में बात करेंगे कि इनमें क्या डिफरेंस है। तो Limestone के ऊपर जब मैं फोकस करता हूं तो आई गेट टू नो कि Limestone क्या होंगे, आपके सेडिमेंट्री रॉक्स हैं जो मेनली मैरीन मैरीन ऑर्गेनिज्म, जैसे कि हमने कॉरल्स के बारे में बात की थी, तो उन मैरीन ऑर्गेनिज्म से इनकी फॉर्मेशन जो है वो देखने को मिल जाती है, मैरीन ऑर्गेनिज्म से इनकी फॉर्मेशन होती है। <clears throat> अब जब ये मैरीन ऑर्गेनिज्म से इनकी फॉर्मेशन हो जाती है तो हमने देखा था कि भी हो सकता है कैल्शियम भी डोमिनेटिंग हो सकता है, मैग्नीशियम भी इसके अंदर डोमिनेटिंग हो। तो मतलब आपके अलग अलग ऑर्गेन जो एलिमेंट्स हैं, जो मिनरल्स हैं, वो आपके चेंज होते रहते हैं डिपेंडिंग ऑन द टोपोग्राफी। जैसे हम सॉइल के अंदर देखते हैं, कई बार सॉइल के अंदर आयरन ज़्यादा होता है तो वो रेड सॉइल हो जाती है, आयरन नहीं है तो वो रेड सॉइल नहीं होगी। तो इन द सिमिलर वे यहाँ पे भी आपके जो मिनरल्स हैं वो क्या होते रहेंगे आपके, वो चेंज होते रहेंगे टाइम के साथ में। और अगर Limestone की जगह मैं चॉक की बताऊं तो चॉक टोपोग्राफी जो है आपका एक Limestone की ही वैरायटी होती है जो क्या करती है आपका कैल्शियम कार्बोनेट तो उसके अंदर होते हैं, उसके साथ साथ में क्या होगा, स्मॉल एनिमल जो आपके होते हैं जैसे कि फॉर्मिनिफेरा जो आपका ऑर्गेनिज्म है उससे आपकी डेवलपमेंट होती है। कैलकरस रिमेन्स जो है आपके देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपका कोकोलिथ हो गया एग्जाम्पल, तो मतलब उनको कोकोलिथ के नाम से भी हम एब्रीवेट करते हैं। तो ये आपका मतलब लगभग Limestone और चॉक जो है वो सिमिलर होते हैं, प्रॉपर्टी लगभग क्या होती है, सेम होती है। लेकिन चॉक के कलर की जब बात आती है तो ये ज्यादा व्हाइटिश इन नेचर होता है, ठीक है। ये क्या होगा, <clears throat> that is little more whitish in nature, ये डिफरेंस जो है इसके अंदर नजर आ जाता है। तो if you will look upon the limestone और चॉक के अंदर ये डिफरेंस होगा कि व्हाइट होगा और आपका सॉफ्ट होगा। तो कोई Limestone अगर है जो व्हाइट है और सॉफ्ट है तो हम उसको क्या नाम देते हैं, हम चॉक का नाम उसको दे देते हैं। व्हाइट और सॉफ्ट होना ये जरूरी होता है, इसके कैरेक्टर होते हैं। अब सवाल आता है कि सर इसके कैसे फीचर्स डेवलप होते हैं कार्स्ट टोपोग्राफी के। तो देखो कार्स्ट टोपोग्राफी की सबसे पहली तो एक चीज नजर आती है कि यहाँ पे कभी भी कभी भी सरफेस के ऊपर कोई भी वाटर का फ्लो देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। <clears throat> वाटर का जो फ्लो है वो सरफेस पे देखने को नहीं मिलता, तो फिर कहाँ मिलता है? जैसे आपकी रिवर्स हैं, हमने एलुवियल प्लेन को देखा है, इंडिया के एलुवियल प्लेन में तो आपकी रिवर सरफेस से जा रही होती है, लेकिन Limestone टोपोग्राफी जहां पे होगी तो क्योंकि यहाँ पे मिक्सअप हो जाता है वाटर, सोल्यूशन बना देता, तो ये क्या कर जाती है, सिंक कर जाती है। इसलिए आफ्टर सम टाइम क्या होता है, थोड़ी देर ट्रैवल कर रही होती है, फिर कहीं से रिसर्ज होती है, वापस से सबमर्ज हो जाती है, वापस से रिसर्च, मतलब रिसर्जेंस का प्रोसेस यहाँ पे क्या हो जाता है, काफी ज्यादा हो जाता है। तो इन टोटल मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पे टोटल क्या होगा, आपका एब्सेंस होगा सरफेस ड्रेनेज का। सरफेस ड्रेनेज जो है यहाँ पे वो अवेलेबल नहीं होता। उसके अलावा रिसर्जेंस का प्रोसेस जो है इसके ऊपर वो लगातार चलता चला जाता है। रिसर्जेंस जो है वो काफी कॉमन होता है। अब रिसर्जेंस जब होता है या फिर कार्स्ट टेरेन जो होता है आपका, वहां पे जब आपकी मोशन होगा किसका, रिवर का, रिवर वाटर का, तो डेफिनेटली वो कुछ कुछ अलग टाइप के लैंडफॉर्म्स की डेवलपमेंट करता है। अब वो अलग टाइप के लैंडफॉर्म कौन से होंगे? तो राइट here जैसे मुझे पता लगता है कि आपके जो रॉक्स हैं, बैरन लैंड है, बैरन लैंड भी है क्योंकि Limestone के अंदर आप देख रहे हो इरोजन काफी ज्यादा हो रहा है, वाटर रुक नहीं पा रहा है, तो ऑब्वियसली वो तो बैरन लैंड ही होगी। तो उस बैरन लैंड के अंदर हमें केव की फॉर्मेशन, सिंक हॉल्स की फॉर्मेशन, हमें अंडरग्राउंड रिवर्स की फॉर्मेशन, ये सब फॉर्मेशन जो है वो नजर आ जाती है। तो अंडरग्राउंड रिवर्स जो है आपकी वो फॉर्मेशन कर देती है। अब अंडरग्राउंड में रिवर जाएंगी तो डेफिनेटली वहां पे भी कुछ Limestone की टोपोग्राफी तो बनेगी, जैसे स्टैलेग्माइट, स्टैलोसाइट या पीलर्स, इनकी फॉर्मेशन जो है वो वहां पे वो भी होना शुरू हो जाती है। तो एक फिजियोग्राफिक रीजन के अंदर हम ये बोल सकते हैं कि Limestone जो है वो आपके north east of gulf of Slovenia के अंदर देखने को मिल जाते हैं। ये रीजन है जहां पे ये सिमिलर फीचर्स मिलते हैं, इसलिए ये नाम जो आपका कार्स्ट टोपोग्राफी के नाम से पॉपुलर भी हो चुका है, राइट। अब यहाँ पे देखो थोड़े फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर आप थोड़ा ध्यान से देखोगे तो आपको दो चीजें नजर आएंगी। यहाँ पे देखो, यहाँ छोटे-छोटे ब्लॉक्स आपको नजर आ रहे हैं, ठीक है, छोटे-छोटे आपके ब्लॉक्स जो हैं वो अभी आपको नजर आ रहे होंगे। तो ये आपके रेक्टेंगुलर ब्लॉक्स जो हैं वो क्लिंट के नाम से जाने जाते हैं, और इनके बीच में जो रिजेज हैं वो ग्राइक के नाम से जानी जाती हैं। जो एनलार्ज जॉइंट्स हैं इनके बीच में वो ग्राइक के नाम से जाने जाते हैं। अब धीरे-धीरे जब जब आपका क्या होगा, बेसिकली जब जब रिवर ज्यादा फ्लो करती रहेगी तो ये वैली जो है वो काफी डीप होती चली जाएंगी, तो डीप वैली की फॉर्मेशन भी हो जाती है। अब यहाँ पे मुझे एक और चीज नजर आती है, देखो अगर रिवर इस तरीके से मूव कर रही है और किसी पर्टिकुलर एरिया के अंदर रिवर आपका डाउनवर्ड मूव करना शुरू कर दिया, मतलब रिवर ने सिंक करना शुरू कर दिया। जब रिवर आपकी सिंक करती है तो उस केस में आपका क्या होता है, शैलो होल्स की फॉर्मेशन होती है, ठीक है, शैलो होल्स की फॉर्मेशन होती है। अब जब शैलो होल्स मान लो ये डेवलप हो गया, ठीक है, एक होल डेवलप हुआ, यहाँ पे दूसरा होल डेवलप हुआ, तीसरा होल डेवलप हुआ, तो लगातार ऐसी डेवलपमेंट जब चलती रहेंगी तो काफी सारे शैलो होल्स बन जाएंगे। इन्हीं को हम सिंक होल्स के नाम से भी जानते हैं। अगर ये सिंक होल लगातार डेवलप होते रहे और आपस में मर्ज कर गए, ठीक है, एक ही सिंक होल डेवलप हुआ, दूसरा हुआ, तीसरा हुआ, ऐसे ही आपस में क्या हो गए, मर्ज कर गए, तो उस केस में क्या होगा, जब आपके large number of shallow holes merge कर जाते हैं तो हम उसको क्या बोलते हैं, डोलाइन के नाम से जानते हैं। तो मतलब एक लार्ज फीचर बनेगा जो डोलाइन की फॉर्मेशन करेगा। अगर लार्ज नंबर ऑफ डोलाइंस एक दूसरे के अंदर मर्ज कर गए तो क्या होगा, फिर लार्ज नंबर ऑफ डोलाइन भी तो मर्ज कर सकते हैं, तो ओवालाज की फॉर्मेशन जो है इसमें नजर आती है। अब देखिए ये तो सारे हुए इरोजिव एजेंट, ये तो सारे हुए इरोजिव फीचर्स। मैं ये जानना चाहता हूं कि इस प्लेस पे डिपोजिशन होगा या नहीं होगा। बिल्कुल होगा, और डिपोजिशन होगा तो फिर क्या फॉर्मेशन होगी। देखिए तीन चीजों की फॉर्मेशन होती है। देखो यहाँ पे अगर वाटर ऐसे चल रहा होगा तो ड्रॉप ड्रॉप करके वाटर गिर रहा होगा। जब ड्रॉप बाय ड्रॉप वाटर गिरेगा तो इवेपोरेट होता रहेगा वाटर और सॉल्ट वहीं पे बच जाता है, जिससे कि क्या फॉर्मेशन होती है, आपके स्टैलेसाइट की फॉर्मेशन होती है। यहाँ पे देखना सी वर्ड है, सी का मतलब आप याद रख सकते हो सीलिंग, मतलब ये पीलर टाइप स्ट्रक्चर जो वो अपनी सीलिंग से स्टार्ट हो रहा होगा। और अगर ये स्टार्ट हो रहा है आपके ग्राउंड से, ठीक है, अगर ये आपके ग्राउंड से स्टार्ट होगा तो इसको स्टैलेग्माइट से बोलेंगे, जी वर्ड याद रहेगा, ठीक है। तो अगर वर्ड जी आता है तो मतलब ये क्या होगा, ग्राउंड से स्टार्ट होगा और ऊपर की तरफ जाएगा।
वर्ड आता है सी, तो यहाँ से सीलिंग से स्टार्ट होगा, नीचे की तरफ जाएगा। अब आप एक चीज देखो, अगर लगातार ऐसी ड्रॉप्स गिरते रहे और आपका वर्टिकल स्ट्रक्चर सीलिंग से भी बन रहा है, वर्टिकल स्ट्रक्चर ग्राउंड से भी बन रहा है, तो एक टाइम तो ऐसा आएगा ना कि ये दोनों मर्ज कर जाएंगे। जब ये दोनों मर्ज करेंगे तो उस टाइम पे किसकी फॉर्मेशन होगी, पीलर्स की फॉर्मेशन होगी। तो स्टैलासाइट, स्टैलेग्माइट और पीलर्स की फॉर्मेशन जो है एक डिपोजिशनल फीचर के फॉर्म में आपकी Limestone टोपोग्राफी के अंदर मिल जाती है। Limestone टोपोग्राफी में एक पीलर की फॉर्मेशन नजर आती है। तो if you want to see, थोड़ा सा ब्रॉडन हम करके देख सकते हैं। जो आपकी वैलीज दिख रही हैं, छोटे छोटे डीप पार्ट्स दिख रहे हैं, जो जॉइंट दिख रहे हैं, इनको ग्राइस के नाम से जान रहे थे हम। और जो आपके ये जो रेक्टेंगुलर ब्लॉक्स बने हुए हैं इनको हम क्लाइंट के नाम से जान रहे थे, ठीक है। तो ये चीज आपको एक यूनिक हैबिटेट जो है वो नजर आता है। अब देखो ये जो आपके ग्राइक्स हैं ये ब्रॉडन होते चले जाते हैं, कारण क्योंकि यहाँ पे वाटर स्टोर होता है, वाटर स्टोर होगा। और अगर ये ट्रॉपिकल एरिया है, ट्रॉपिकल एरिया है तो थोड़ा थोड़ा वेजिटेशन भी आना शुरू हो जाता है। तो वेजिटेशन प्लस मॉइस्चर, तो ये वेजिटेशन क्या करेगा, बायोलॉजिकल वेदरिंग करेगा, ठीक है। ये वेजिटेशन क्या करता है आपका, बायोलॉजिकल वेदरिंग करता है, जिससे कि आपकी जो वैली पार्ट है ये काफी ब्रॉड होना शुरू हो जाता है। तो मतलब आपके जो ग्राइक्स हैं वो धीरे धीरे क्या हो जाएंगे, ब्रॉड हो जाएंगे और आपकी वैली की फॉर्मेशन इसमें ये कर सकते हैं, ठीक है, राइट। तो वैली की फॉर्मेशन बड़ी आसानी से मिल जाती है। इसके अलावा अगर मान लो लगातार आपकी रिवर जो है वो ड्रेन करती चली गई स्वैलो होल या सिंक होल के थ्रू, और सिंक होल के अंदर फिर ये क्या करेगी, किसी पार्ट के अंदर, किसी इंटीरियर लैंड के अंदर आपका सोल्यूशन बनाएगी Limestone का और वहां से मूव कर रही होगी, उसी को हम क्या बोलते हैं, केव बोलते हैं, केव पासेस बोलते हैं, क्योंकि वहां से रिवर का वाटर जो है डायरेक्टली पास हो रहा होता है, इसलिए केव पैसेज के नाम से उसको जाना जाता है। केव जो है वहां से मतलब उससे रिवर जो है आराम से वो पास हो रही होती है, रिवर वाटर जो है लगातार वहीं से चल रहा होता है, तो that's why it is important, ठीक है ना। ये आपका पार्ट जो है वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, रिवर का पार्ट काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसमें ब्लाइंड वैली की, कई बार इसको क्या बोलते हैं हम, ऐसे अगर वैली फॉर्मेशन हो जाती है तो उस वैली को हम ब्लाइंड वैली के नाम से भी जानते हैं, राइट। उस वैली को क्या बोलेंगे हम, ब्लाइंड वैली के नाम से भी जानते हैं। तो sometime it led to the formation of blind valley as well, जो आपके केव के अंदर नजर आ जाती है। एक और चीज मैं बताना चाहूंगा आपको कि अगर स्पेसिफिकली इस टनल की बात की जाती है, जैसे कि आपकी केव फॉर्मेशन हो गया, टनल फॉर्मेशन हो गया, तो वो अगर टनल, टनल आपकी कोलैप्स हो जाए, मतलब लगातार टनल बनती चली गई, लेकिन एक टाइम तो आएगा ना कि आपकी जो बॉटम लैंड है वो काफी वीक हो चुकी होगी और आपकी टनल क्या कर जाएगी, कोलैप्स कर जाएगी। जब आपकी टनल कोलैप्स कर जाती है तो फिर गॉज की फॉर्मेशन होती है, जिसको हम गॉज के नाम से, वैली गोज के नाम से जानते हैं। गॉज की फॉर्मेशन जो है इसमें हो जाती है। हालांकि गोज की फॉर्मेशन तो आपके हिमालयाज में भी होती है, वैसे ही Limestone टोपोग्राफी में भी होती है।
अब सवाल आता है कि सर ये वर्ल्ड में limestone टोपोग्राफी कहाँ कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड है, वर्ल्ड में limestone टोपोग्राफी मेरी कहाँ कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड है? तो जैसा मैंने बताया था आपको सबसे पहले कि एक तो आपके युगोस्लाविया के अंदर, आपके नॉर्थ ईस्ट ऑफ युगोस्लाविया आपकी क्या है, ये limestone टोपोग्राफी है। एक्चुअली जो आपका वर्ड है ना कार्स्ट टोपोग्राफी का, वो जो वर्ड है, जो वर्ड हम यूज करते हैं कार्स्ट टोपोग्राफी, वो वर्ड कहाँ से आया था? वो वर्ड स्पेसिफिकली यहीं से आया है, ठीक है ना, आपके युगोस्लाविया से ही वो वर्ड आया था कार्स्ट टोपोग्राफी, जो कि अभी काफी प्रोडोमिनेंट है। इसके अलावा फ्रांस के अंदर, ब्रिटेन के अंदर, यहाँ पे भी ये काफी पॉपुलर है। आपने मेरे ख्याल से युकातन चैनल तो सुना ही होगा। युकातन चैनल कमेंट का सेक्शन के अंदर बताएंगे, मैं जानना चाहता हूं कि युकातन चैनल किन दो वाटर बॉडी को कनेक्ट करता है। लेकिन जो आपका मैक्सिको का सदर्न पार्ट है जिसमें युकातन एरिया है, वो भी आपकी limestone टोपोग्राफी है। इवन जो यूएसए का सेंट्रल एरिया है that is also having limestone topography. तो मतलब ऐसा नहीं है कि कोई स्ट्रेंज फिनोमिना है या कोई स्ट्रेंज टोपोग्राफी जो यूजुअली नहीं मिलती। काफ़ी सारे हमारे एरियाज ऐसे हैं वर्ल्ड के जहाँ पे limestone टोपोग्राफी मिल जाती है। इंडिया के छोटा नागपुर प्लेटू बेल्ट के अंदर भी limestone टोपोग्राफी जो है वो देखने को मिल जाती है, लेकिन इतना ब्रॉड नहीं है, but yes we do have the limestone topography. हमारे यहाँ पे भी आपकी limestone टोपोग्राफी जो है वो बड़ी आसानी से देखने को मिल जाती है। अब सवाल आता है कि किस टाइप की ह्यूमन एक्टिविटीज जो है आपकी limestone टोपोग्राफी में देखने को मिलती है। आप खुद बताइए, limestone टोपोग्राफी का हमने क्या देखा, ये सॉल्यूबल है वाटर में, और अगर ये वाटर के अंदर सॉल्यूबल है तो you don't feel, you don't realise कि अगर ये वाटर में सॉल्यूबल है तो डेफिनेटली I can say कि यहाँ पे क्या होगा, इरोजन काफी ज्यादा होगा। और अगर इरोजन ज्यादा होगा तो कैन यू थिंक कि यहाँ पे फर्टिलिटी मेंटेन रहेगी? कैन यू इमेजिन कि किस तरीके से फर्टिलिटी मेंटेन रहेगी? No, not at all. Basically यहाँ पे क्या होगा, फर्टिलिटी जो है वो मेंटेन नहीं रहती, आपका फर्टाइल एरिया नहीं अवेलेबल है। अब फर्टाइल एरिया नहीं है तो फिर क्या होगा, यू कैन इजीली अंडरस्टैंड कि वहां पे एग्रीकल्चर एक्टिविटी जो है वो अच्छे से नहीं हो पाएंगी। एग्रीकल्चरल एक्टिविटी जो है वो अच्छे से नहीं हो पाएंगी, तो राइट here आपकी फर्टिलिटी जो है वो कम हो जाती है, एग्रीकल्चर एक्टिविटी जो है वो नहीं होती, तो वी कैन से कि ये क्या, क्या होता है, आपका बैरन लैंड होती है, ठीक है। इनफर्टाइल लैंड जो है, बैरन लैंड यहाँ पे देखने को मिलती है। कुछ थोड़े बहुत जो है ग्रासेस, पुअर ग्रासेस जो है वो देखने को मिल जाते हैं। और जैसा कि मैंने अभी अभी आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि ये जो एरिया है अगर ये ट्रॉपिकल रीजन के अंदर है तो फिर मैं ये बोल सकता हूँ कोई लग्जरियंट वेजिटेशन जो है यहाँ पे आपका देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो क्या होगा प्रॉपरली यहाँ पे प्रॉब्लम यही है कि इस एरिया के अंदर ट्रॉपिकल एरिया अगर हुआ तो ठीक है, आपका मॉइस्चर भी अच्छा खासा है, सनलाइट भी अच्छी है, तो फिर आपका कुछ वेजिटेशन जो है देखने को मिल जाता है। Otherwise it is really complicated कि यहाँ पे वेजिटेशन देखने को मिले। तो मतलब ये हुआ कि मैं ये कहना चाहता हूं कि limestone टोपोग्राफी मैनकाइंड के लिए कोई यूज की नहीं है। क्या आप बता सकते हैं कि मैनकाइंड के लिए limestone टोपोग्राफी का क्या यूज हो सकता है? बिल्कुल आप बता सकते हैं। देखिए, जो Limestone टोपोग्राफी है ना, उसका सीमेंट के प्रोडक्शन के अंदर यूज किया जाता है और सीमेंट एक बिल्डिंग मटेरियल की तरह यूज होता है। तो मतलब कंस्ट्रक्शन के अंदर Limestone का काफी ज्यादा यूज होता है। तो इकोनॉमिकल वैल्यूज की अगर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं तो इकोनॉमिकल वैल्यूज के अंदर क्या होता है आपका Limestone टोपोग्राफी में सीमेंट का यूटिलाइजेशन हो जाता है। आ, फर्स्ट ईयर वालों के लिए यूजफुल है, बिल्कुल है यार, ये बिल्कुल है, ठीक है। बीए फर्स्ट ईयर वालों के लिए डेफिनेटली यूजफुल है दयानंद। और श्रीके आपका है sir ji geography optional admission regarding आपसे बात करनी है, how to contact you please. तो आप मुझे टेलीग्राम वो पे मैसेज कर सकते हैं या फिर आप मेरे को इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपसे जरूर बात करूंगा, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे सीमेंट जो है उसके अंदर सीमेंट एक आपका काफी इंपॉर्टेंट इकोनॉमिकल पिलर होता है, क्योंकि सीमेंट जितना ज्यादा प्रोडक्शन होगा उतना ही कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी, लेबर वर्क, आपकी आयरन की रिक्वायरमेंट, आयरन स्टील इंडस्ट्री, ये सब बढ़ती है साथ में। तो मतलब ये इंटर रिलेटेड, तो सीमेंट के अंदर इसका काफी ज्यादा यूटिलाइजेशन जो है वो किया जाता है। तो आपका जो स्टैलेसाइट स्लैगमाइट में जो मैं बोल रहा था वो टोपोग्राफी आप यहाँ पे देख सकते हो। देखो ये जो कॉलम है या पीलर की फॉर्मेशन हो रही है, जो आपका ग्राउंड से था जो जी का वर्ड था तो स्टैलेगमाइट की फॉर्मेशन हो रही थी। जो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपको स्टेलेसाइट की फॉर्मेशन हो जाती है। तो मतलब अलग-अलग आपके क्या हो जाते हैं फीचर्स जो है यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। आपने काफी बार केव्स देखी होंगी, देख एक काफी सारे सीरियल्स जो हैं उनके अंदर तो जरूर देखा होगा कि जो केव्स होती है उनके अंदर अलग-अलग टाइप के लैंडफॉर्म्स की फॉर्मेशन बड़ी आसानी से हो जाती है और ये स्टैलेगमाइट वहां पे देखने को मिल जाते हैं। अब जैसा कि मैंने बताया था कि चौक के बारे में भी बात करेंगे, तो अभी अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि चौक काफी सॉफ्ट होता है, ठीक है, सॉफ्ट है और व्हाइट इन नेचर है, ठीक है, सॉफ्ट भी है और आपका व्हाइट इन नेचर है। प्लस में ये काफी पोरस होता है, मतलब यहां से जो वाटर है वो इजीली परकुलेट डाउन कर जाता है, ठीक है, वाटर जो है इजीली परकुलेट डाउन करके बॉटम में चला जाता है। अब चौक जो है वो भी तो एक Limestone ही है, तो मतलब मैं ये कह सकता हूं कि ये भी एक सेडिमेंट्री टाइप की रॉक होगी। जरा बताइए कि सेडिमेंट्री रॉक्स कौन सी होती हैं। इनिशियल स्टार्टिंग में ही हमने सेशन के सेडिमेंट्री रॉक्स के बारे में जाना था, डेफिनेटली आपको वहां पे बताना है कि सेडिमेंट्री रॉक्स का क्या मतलब होता है। लेकिन यहाँ पे मुझे पता लगता है कि इसके अंदर भी सॉल्ट क्या होंगे, या तो कैल्शियम कार्बोनेट्स होंगे या फिर मैग्नीशियम के कार्बोनेट्स जो है वो लगातार हो सकते हैं, जो अक्यूमुलेट होते चले जाते हैं और चौक की फॉर्मेशन जो है वो आपकी कर देते हैं। ये इंपॉर्टेंट पिलर आपके चौक के बारे में देखने को मिलता है। अब सवाल क्या आता है, सवाल ये आता है कि सर अगर आपके चौक व्हाइट हैं तो फिर आपके Limestone का कलर क्या होगा, तो it is little yellowish colour होता है। Limestone का कलर जो है वो लिटिल येलो होता है। ये आपकी टोपोग्राफी मेनली आपके Limestone के अंदर देखने को मिल जाती है, जो काफी आसानी से हमने कवर की है। ओके, तो this is basically the limestone and chalk topography. I think आपको समझ भी आया होगा, बड़ी आसानी से आप उसको अब रिवाइज भी कर सकते हो। थोड़े से दो पेज का ही चैप्टर है, बड़ी आसानी से आप उसको रिवाइज कर सकते हो। जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपको बताना चाहूंगा।
StudyIQ का LIVE Foundation Batch जो है आपका वो फोर्टीन्थ नवंबर मतलब कमिंग मंडे से ही स्टार्ट हो रहा है। तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, एडमिशन लेने के लिए इसमें कपिल लाइव का कोड यूज कर सकते हैं, सो दैट एक अफोर्डेबल प्राइस पे आप इसमें एडमिशन ले पाएं और अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकें। सिमिलरली जैसे शुरके ने पूछा था और बाकी लोगों को भी जानना होगा कि StudyIQ का अपना geography optional that is taught by me आपका फोर्टीन्थ नवंबर से Batch स्टार्ट हो रहा है आपका ज्योग्राफी ऑप्शनल का, where you can again use the code Kapil live to take admission at affordable price. ये Batch भी आपका मंडे से ही स्टार्ट हो रहा है, तो you can take admission and start your journey for civil services exam. इस पर्टिकुलर डिस्कशन की gc leong की सीरीज के लिए आपका क्या होगा, जो आपकी सीरीज है इसके लिंक जो है आपको कपिल भारद्वाज ऑफिशियल पे मिल जाएंगे, आपकी जो पीडीएफ है वो भी यहीं मिलेंगी। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो तो kapil dot bhardwaj twenty twenty two आप ये मेरा इंस्टा हैंडल है, यहाँ मुझे फॉलो करके मैसेज कर सकते हो, डायरेक्टली हम बात कर सकते हैं। So for any query feel free to contact with me. Okay, see you in the next chapter, in the next class. All the very best, take care.